डिस्क्लेमर, इस वीडियो में मैंने एक बहुत ही अमेजिंग एडवेंचर मैप दिया है हीरोब्राइन से रिलेटेड, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए देखो, क्योंकि बाद में मुझे मत कहना कि आपको मिला नहीं या मैंने बताया नहीं। और हाँ, एक बात और, मैंने इस वीडियो में जितने भी सारे मॉड्स और मैप्स दिए हैं 99% चांसेस है कि वो आपके पास नहीं होंगे। वीडियो को एंड तक देखिए। चलिए फालतू बातों को रखते हैं साइड में और चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर वन, skychunk. तो देखो, जैसे कि आपने स्काई ब्लॉक खेला होगा, उस पर आपको आसमान में बहुत सारे छोटे छोटे आइलैंड्स देखने को मिल जाते हैं। वैसा ही आपको इस मैप में भी देखने को मिल जाएगा, बस ट्विस्ट इतना है कि इस मैप में आपको पूरा का पूरा चंक देखने को मिलेगा। ओवरवर्ल्ड के जितने भी सारे स्ट्रक्चर्स हैं, शिपरेक से लेके पिलेजर आउटपोस्ट तक इस मैप में आपको सब देखने को मिल जाएगा। इस मैप में आपको ओवरवर्ल्ड के ऑलमोस्ट सारे के सारे बायोम्स आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि बेडलैंड्स, आइस स्पाइक्स और मैनग्रोव्स। मैंने तो ये कुछ ही बताया है, लेकिन आपको ऑलमोस्ट सब देखने को मिल जाएगा। आपको इस मैप में एंशिएंट सिटी और बड़े बड़े केव्स भी देखने को मिल जाएंगे। आप खुद से इस मैप को इंस्टॉल करो और देखो कैसा मजा आता है आपको। नंबर टू, entity controller. इस मॉड में आपको एक entity controller देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आप छोटे से लेकर बड़े मॉब्स तक आप किसी को भी अपने इशारों पे नचा सकते हो। मेरे वीडियोस पे बहुत ज्यादा कमेंट्स आता है कि विलेजर्स को एक जगह से दूसरी जगह हम लोग कैसे लेके जाएं बहुत आसानी से। इस entity controller की हेल्प से आप उसको एक जगह से दूसरे जगह बहुत आसानी से लेके जा सकते हो। इस टाइप से आपको उस क्रिएचर के ऊपर टैप करना है, उसके बाद वो क्रिएचर हवा में उड़ने लगेगा। उसके अगल बगल जितने भी सारे मॉब्स रहेंगे, अगर उनके पास आप इसको लेके जाते हो, मतलब वो जो हवा में उड़ रहा है उस क्रिएचर को लेके जाते हो, तो वो सब भी उसके साथ ही मिल जाएंगे, हवा में उड़ने लगेंगे। आप चाहो तो आपसे जो दूर मॉब्स है, जो कि आप थोड़े से डिस्टेंस पे है, उनको भी आप चाहो तो अपने से कंट्रोल कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको एक मॉब जो आपके पास है उसको आप कंट्रोल कर लेना है। उसके बाद जैसे आप अपने स्क्रीन पे टैप करके रखोगे, वो वाला मॉब जो आपके कंट्रोल में है वो और दूर जाने लगेगा। जैसे जैसे वो मॉब दूर जाता जाएगा, उस हिसाब से जितना दूर पे आपका जो मॉब है जिसको आपको कंट्रोल करना है, उसके पास जैसे ही आप दूसरे वाले मॉब जो कि आप कंट्रोल कर रहे हो उसको लेके जाओगे, तो जो मॉब को आपको कंट्रोल करना है वो भी आपके कंट्रोल में आ जाएगा। स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि आप छोटे छोटे बड़े से बड़े मॉब को भी आप अपने इशारों पर नचा सकते हो। तो देखो कुछ इस टाइप से वीदर है, मैं इसको अपने इशारों पर नचा सकता हूँ। मैं इसको जितना चाहूँ उतना दूर यहाँ से भेज भी सकता हूँ। किसी भी मॉब को मारने का सबसे सिंपल तरीका, उसको कुछ इस टाइप से अपने से कंट्रोल करो और जमीन के अंदर घुसा दो, वो अपने आप सफोकेट होकर मर जाएगा। नंबर फोर, magic bag. इस मॉड में आपको कुछ इस टाइप का उड़ता हुआ एक बैग देखने को मिल जाएगा, जिसको क्या फैंटम मेम्ब्रेन की मदद से आप टेम कर सकते हो। सर्वाइवल में काफी सारे टाइम से आपके साथ ऐसा होता होगा कि आपका स्टोरेज फुल हो जाता है और आपको कुछ जरूरी सामान एक जगह से दूसरे जगह कैरी करना रहता है। ये जो magic bag है ये आपका काम और भी ज्यादा ईजी कर देगा। फैंटम मेम्ब्रेन से टेम होने के बाद से ये बैग आपको हर जगह फॉलो करेगा और आप चाहो तो अपना सामान आप इस बैग में भी रख सकते हो। आप चाहो तो कुछ इस टाइप से इस बैग को कहीं भी आप प्लेस कर सकते हो और आप चाहो तो अगर ये आपका पीछा भी हर टाइम करता रहेगा। डाई की मदद से आप इसका कलर चेंज भी कर सकते हो। अगर ये बैग आपके सर्वाइवल में हेल्प करता है तो नीचे एक बार कमेंट जरूर करना।
Number five 1.7.20 herobrine gets revenge. तो इस मैप में जैसे ही आप स्पॉन होगे तो कुछ इस टाइप से डार्क सा रूम होगा, आपको अपने हर तरफ बटन्स देखने को मिल जाएंगे, किसी से आपको रूल्स पता चलेगा, किसी से आपको गेम का स्टोरी पता चलेगा और कुछ इस टाइप से आपको स्टार्ट का भी बटन देखने को मिल जाएगा। स्टार्ट का बटन पर क्लिक करने के बाद से आपके सामने कुछ इस टाइप के स्क्रीन पर टेक्स्ट लिख के आएगा और उसके बाद आप गेम में एंटर कर जाओगे। एंटर करने के बाद कुछ इस टाइप के घर में आप स्पॉन होगे। जब आपको यहाँ से निकल के उसके बाद आपको कुछ रिसोर्सेस वगैरह ढूंढ के आपको हीरोब्राइन से लड़ना रहेगा। इस घर से निकलने के बाद से जब आप इस तरफ जाओगे तो इस तरफ में आपको कुछ ऐसे ग्रेव्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे जिसमें से आपको रिसोर्सेज देखने को मिल जाएगा। इन रिसोर्सेज को लेकर जैसे ही आप जंगल में ऐसा आगे बढ़ते बढ़ते जाओगे तो उसके बाद आपको एक पॉइंट पे ऐसा आएगा कि आपको ब्लाइंडनेस का इफेक्ट देखने को मिल जाएगा और आपका स्क्रीन फ्लिकर करने लगेगा। तो उस एरिया में जैसे ही आप थोड़ा सा अंदर ऐसे जाते जाओगे आपको एक बैरल में एक पंपकिन देखने को मिलेगा और एक पिकैक्स देखने को मिलेगा। पिकैक्स आपका बहुत ज्यादा काम का है, लेकिन गलती से पंपकिन को पहनना मत, क्योंकि इसमें कर्स ऑफ बाइंडिंग लगा हुआ है। इसके बाद आप इसको उतार नहीं सकते हो और पहनने के बाद से आपका विजिबिलिटी बिल्कुल ही जीरो हो जाएगा, आपको कुछ दिखाई नहीं देगा। उसके बाद उसी एरिया में आपको इधर उधर एक बहुत बड़ा सा आपको डायमंड और नेदरराइट ब्लॉक से बना हुआ आपको स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएगा। उसके ऊपर से आप जैसे चढ़ के उसका ब्लॉक तोड़ के आप अंदर जाओगे तो देखो मैं किनारे से तोड़ा हूँ इसलिए मैं कुछ इस टाइप के जगह पे आ गया हूँ। अगर आप इस स्ट्रक्चर के बीच में से अगर आप अंदर आते हो तो जब आप इसमें अंदर आओगे तो उसके बाद आपको कुछ इस टाइप से ब्लू कलर का ब्लॉक दिखाई देगा उस साइड से। तो इन दोनों को माइन करने के बाद आप अंदर आ सकते हो। अंदर आने के बाद आपको कुछ चेस्ट देखने को मिल जाएगा। उस चेस्ट में जैसे ही आप खोलोगे आपको कुछ आर्मर्स देखने को मिलेगा। उस आर्मर्स को जैसे ही आप ले लोगे आप बाहर टेलीपोर्ट हो जाओगे और फिर कुछ टाइम के अंदर आपके पास entity 303 नल और हीरोब्राइन आएंगे, आपको उनके साथ फाइट करना रहेगा। आप इस मैप को अपने से डाउनलोड करो और खेलो आगे। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। Good bye.
To the dark side.